हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग आंसर राइटिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करेंगे। पेपर 5 एंड PAPER-6, इन दोनों पेपर के लिए हम लोग आंसर राइटिंग आपके बीच डिस्कस किया था और वो काफ़ी काम किया। आज की इस वीडियो में स्पेशली PAPER-7 को कवर करने जा रहा हूं और यहां पे मैं आपको क्वेश्चन वाइज एनालिसिस करके बतलाऊंगा कि किस क्वेश्चन के लिए कितना समय लेना है और कितने पेज के अंदर उसका आंसर लिखना है। तो आप सभी लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों PAPER-7 को सॉल्व करने के लिए आपको टोटल 3 घंटे का समय दिया जाएगा, यानी कि 180 मिनट। आपको 180 मिनट के अंदर ही PAPER-7 के हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना होगा। आप लोग कोशिश कीजिएगा इस 180 मिनट के अंदर हर एक क्वेश्चन का आंसर आसानी से आप दे दो वहां पे। तो चलिए अब मैं आपके बीच स्ट्रैटेजी को शेयर करता हूं। तो पहले हम आ जाते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर। PAPER-7 के अंदर पहला जो सवाल पूछा जाएगा ये पूछा जाएगा एक्सप्लेनेशन सेक्शन से। यहाँ पे टोटल 4 सवाल एग्जाम में पूछे जाएंगे और चारों सवाल में और करके आपके पास अल्टरनेटिव ऑप्शन होगा, यानी एक क्वेश्चन में 2 ऑप्शन करके, और आपको केवल 4 का ही आंसर लिखना होगा और चारों 8-8 मार्क्स करके रहेंगे, यानी 32 मार्क्स का ये पहला सवाल आपका कवर करेगा। आपको बताया कि 4 सवाल का सॉल्यूशन यहाँ पे लिखना होगा, तो 4 सवाल का सॉल्यूशन लिखोगे तो आप लोग कोशिश करना कि एक सवाल है 8 मार्क्स का, तो 8 मार्क्स के लिए आप लोग 15 मिनट का समय लीजिएगा और 2.5 से 3 पेज के अंदर आंसर को लिखिएगा। अगर आप एक सवाल के लिए 15 मिनट लोगे तो टोटल 4 सवाल का सॉल्यूशन दोगे तो आपका ये 60 मिनट में सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा, यानी 1 घंटे के अंदर आप एक्सप्लेनेशन वाले सेगमेंट का आंसर दे दोगे। और अगर 1 घंटे के अंदर आप दे देते हो तो काफ़ी अच्छी बात है। एक्सप्लेनेशन थोड़ा टफ माना जाता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे 1 घंटे का समय दे रहा हूँ। 4 ही सवाल का आंसर आपको देना होगा। एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग 15 मिनट में लिखना, तो 4 क्वेश्चन 60 मिनट में सॉल्व हो जाएंगे। और 8 मार्क्स का सवाल है तो आप ज़्यादा मत लिखिएगा, 2.5 पेज के आसपास लिखिएगा। समय बचे तो 3 पेज टच कीजिएगा, अदरवाइज 2.5 से 2 पेज सफिशिएंट रहेगा। तो ये स्ट्रैटेजी हो गया फर्स्ट नंबर क्वेश्चन के लिए। अब आइए सेकंड नंबर क्वेश्चन की ओर। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन से लेकर के और लास्ट क्वेश्चन तक के लिए आप लोग एक ही स्ट्रैटेजी को अपनाना, क्योंकि यहाँ पे हर एक क्वेश्चन 17 मार्क्स का ही रहेगा, चाहे वो दूसरा सवाल हो, तीसरा हो, चौथा हो, पांचवा हो। पहले नंबर को छोड़ करके अदर हर एक क्वेश्चन के लिए आप एक स्ट्रैटेजी को अपनाना, जो अब मैं बतलाने जा रहा हूं। दूसरा जो सवाल आएगा दोस्तों, ये आपका आएगा पोएम और पोएट, इन दोनों सेक्शन से रहेंगे। यहाँ पे आपके पास 2 ऑप्शन रहेगा, या तो आप पोएम वाले में से किन्हीं एक का आंसर लिखो या फिर पोएट वाले में से किन्हीं एक का आंसर लिखो।
किन्हीं एक सेक्शन से एक क्वेश्चन का ही आंसर लिखना होगा और वो सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का। तो जहां पे भी सत्रह मार्क्स का सवाल आए आप वहां पे साढ़े चार से पाँच पेज के अंदर आंसर लिखोगे और समय आधे घंटे का लोगे, इससे ज़्यादा मत लीजिएगा, दो चार मिनट कम लोगे फिर भी आपका आसानी से बन जाएगा। तो ये हो गया दूसरा नंबर क्वेश्चन के लिए। अब आइए तीसरा नंबर क्वेश्चन के की ओर। तीसरा नंबर क्वेश्चन में भी सेम स्ट्रेटजी को अपनाना है। यहाँ पे द गाइड नॉवेल से सवाल आएगा। एग्जाम में दो सवाल पूछे जाएंगे, आपको केवल एक का जवाब देना होगा और ये एक रहेगा सत्रह मार्क्स का। सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का, तो तीस मिनट का समय लीजिएगा और साढ़े चार से पाँच पेज के अंदर आंसर लिखिएगा, बस हो गया। अब आइए चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर। चौथा नंबर सवाल रहेगा एसे सेक्शन से। यहाँ पे भी एग्जाम में दो सवाल आएंगे, आपको एक का आंसर देना होगा और वो एक रहेगा सत्रह मार्क्स का। सवाल रहेगा सत्रह मार्क्स का, तो साढ़े चार से पाँच पेज के अंदर आंसर लिखोगे और तीस मिनट में कोशिश करना ये सवाल मेरा सॉल्व हो जाए। अब आइए PAPER-7 के लास्ट क्वेश्चन की ओर, यानी पांचवा क्वेश्चन की ओर। पांचवा क्वेश्चन रहेगा शॉर्ट स्टोरी से। यहाँ पे भी दो सवाल पेपर में बनेंगे, एक का आंसर देना होगा और वो रहेगा सत्रह मार्क्स का। सवाल सत्रह मार्क्स का रहे तो साढ़े चार से पाँच पेज के अंदर आंसर लिखना और कोशिश करना तीस मिनट के अंदर सवाल को हम सॉल्व कर ले। बस इतना ही करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। आप पूरे मिनट को कैलकुलेट करना, एक सौ अस्सी मिनट हो जाएगा और एक सौ अस्सी मिनट ही आपको दिया जाएगा पेपर को सॉल्व करने के लिए। और हाँ, एक चीज़ और बतला दूं, यहाँ पे मैं आपको समय थोड़ा ज़्यादा करके बताया हूँ। एक्सप्लेनेशन के लिए भी मैं आपको चार क्वेश्चन के लिए एक घंटा दे दिया हूँ, हर एक लॉन्ग क्वेश्चन के लिए आधे आधे घंटे का समय दिया हूँ और वो काफ़ी ज़्यादा समय हो जाता है। इसलिए आप लोग कोशिश करना हर क्वेश्चन से कम से कम दो से तीन मिनट ज़रूर बचाए। अगर आप दो मिनट करके भी बचाओगे टोटल पाँच सवाल बनेंगे, तो इस प्रकार से टोटल आपका दस मिनट के आसपास समय बच जाएगा। और जब लास्ट में आपके पास दस से पंद्रह मिनट का समय बच जाता है तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप फिर से हर एक क्वेश्चन को देखोगे कि कहाँ पे मैंने क्या छोड़ दिया आंसर लिखते वक्त, फिर उसको आप फुलफिल कर दोगे तो काफ़ी काम का हो जाएगा समय। इसीलिए कोशिश कीजिएगा हर क्वेश्चन से एटलीस्ट दो मिनट तीन मिनट करके जरूर बचाए। तो दोस्तों यही स्ट्रैटेजी को अपनाना है। बाद में कि PAPER-7 के लिए जो गेस क्वेश्चन मैं बतलाया हूँ आप उसको बढ़िया से कीजिएगा। डिक्टो सवाल आपको पेपर में वहीं से देखने को मिलेगा। पेपर 5 एंड पेपर 6 ये दो पेपर का एग्जाम आप दे करके आए हो, आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग गया होगा कि हमारा गेस क्वेश्चन कितना काम करता है और नहीं, तो आप उसी अकॉर्डिंग तैयारी कीजिएगा। बाद बाकी अगर आपके पास गेस क्वेश्चन ना हो तो हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बीच शेयर कर दूंगा, आप उससे तैयारी कर लेना, आप एग्जाम में काफ़ी अच्छा, अ, स्कोर कर पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों, अ, रिसेंटली हम एक इंस्टाग्राम आईडी ओपन किए हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स वहां पे जा करके उसको फॉलो कर लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक शेयर कर दूंगा। ये मेरा आईडी है जयपाल 101, और जिसको हमारे से कोई क्वेरी पूछना हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पे व्हाट्सअप मैसेज करके पूछ सकते हैं। कोशिश कीजिएगा कॉल ना करें, केवल और केवल मैसेज करने की कोशिश कीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. Thank you so much everyone.